आज ठीक एक महिना हो गया नरेंद्र मोदी की सरकार बने आज ही के दिन जून में उन्होंने अपने पद की शपत भी तूँछ तो इस एक महिने में क्या हुआ इस एक महिने में जम्मू कश्मीर में एक नहीं दो नहीं चार आतंकी मुठेडों में आठ हमारे जाबाज और दस हमारे लोग शहीत हो गए जो बात करते थे आतंकवाद को कबजे में करने की श्रद्धालू अब जम्मू कश्मीर में मारे जा रहे हैं हमारे जाबाजों की शहादत हो रही है इस एक महीने में जल पाई गुडी में एक बड़ा रेल हादसा हुआ सोचा था कि पिछली बार बाला सोर के हादसे से कुछ सीखेंगे निल बटा सननाटा सीखा गया जल पाई गुडी में फिर 40-45 लोग बर गए इस एक महीने में पेपर लीग की तो मानो आपदा आ गई हो महामारी आ गई हो इस एक महीने में नीट की परिक्षा का पेपर लीग हुआ उसके बाद नेट का पेपर लीग हुआ फिर CSIR नेट स्थगित करना पड़ा नीट की पीजी स्थगित करनी पड़ा या दिल्ली विश्वा देर अपना लोग का एक्जाम नहीं करा पा रहा है पेपर लीग की महामारी है मोदी जी कहते हैं सब ठीक है इस एक महीने में दाल का आटे का दही का सब का दाम बढ़ा CNG का दाम बढ़ा टोल टैक्स का दाम बढ़ा इस एक महीने में देश ने रुपए को निरंतर नुढ़कते हुए देखा मानो गिरफ्त में ही नहीं आ रहा हो जो कहते थे कि जैसे जैसे रुपिया गिरता है प्रधान मंतरी की प्रतिष्ठा गिरती है उनको सोचने पे मजबूर होना पड़ेगा कि प्रतिष्ठा किस गोते में चली गई इस एक महिने में बेरोजगारी ने आठ महिने का रिकॉर्ड तोड़ दिया लेकिन क्या मोदी जी को फर्क पड़ता है उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है महंगाई से आप जूजिए पेपर लीग की महामारी से आपके बच्चे जूजे बेरोजगारी से इस देश का युबा जूजे हिंसा और नफरत से मणी पुर जूजे मोदी जी को क्या फर्क पड़ता है वो तो मौसको में है और मौसको में वो ज्यांदे रहे हैं मौसको में वो बता रहा है कि तीन साल में तीसरी बार में वो क्या-क्या करने वाले हैं, आतंक आपसे रुक नहीं रहा हैं, आतंक वादी आपसे कंट्रोल नहीं हो रहे हैं, महंगाई को कंट्रोल करना आपके बस की बात नहीं है, रुपया को आप मस्बूत नहीं कर पा रहे हैं, तो आप करने क्या हैं, यह अलग बात है कि री चार्ज भी अब इतना महेंगा हो गया है कि रील देखना भी दुर्लब होता जा रहा है तो यह है एक महीने के मोधी सरकार का पल्सम